Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे दो अपडेट के बारे में। एक अपडेट आपका ग्रुप डी की ज्वाइनिंग से जुड़ा हुआ है, जिसमें स्टूडेंट्स को जो है रोज़गार मेले के तहत मेल आए हैं और उसमें उन्हें बुलाया गया है रोज़गार मेले में ज्वाइनिंग लेटर रिसीव करने के लिए। उसके अलावा जो दूसरा अपडेट है वो आपका न्यू रिक्रूटमेंट को लेकर है। यहाँ पे एक ऑफिशियल अपडेट मैं आपको देने वाला हूँ न्यू रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग। तो इस वीडियो में चलिए देखते हैं दोनों अपडेट। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, चैनल पर नए हो, मेरा वीडियो पहली बार देख रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि रेलवे और ग्रुप डी से जुड़ी पल पल की ऑथेंटिक अपडेट आपको मिलती रहे। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे जो है स्टूडेंट को मेल आना शुरू हुआ है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, फोर्थ रोजगार मेला to be held at Nanded Maharashtra. और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल मेल आईडी है, आगे लिखा हुआ invitation to candidate empanel, dear candidate you are invited to join virtual address by the honourable prime minister on tenth April 2023 sharp at सात बजे इनको बुलाया गया है मेन ऑडिटोरियम और Niyojan Bhavan, collector compound, office of the district collector, Nanded, Maharashtra. आगे लिखा गया है consequent on your empanelment for the post of pointsman, this is to inform you that you will receiving further communication in the matter on your registered email ID, postal address from the allotted railway division unit for completing all the formalities required prior to your appointment. Congratulations and best wishes. इस तरह से ये मेल आया है। यहाँ पे दो तीन सवाल जो है आपके मन में ज़रूर बनेंगे। पहला ये, अभी कुछ देर पहले मुझे व्हाट्सएप पे किसी ने मैसेज भी किया था कि सर क्या रोज़गार मेले में जाना अनिवार्य है? तो देखो, जैसे प्रीवियसली हमने देखा है, कॉल करके जब आपको पूछा जाता है तो उस टाइम पर काफ़ी स्टूडेंट ने मना किया है कि वो नहीं आ सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात उसमें नहीं होती है। आपका जो लेटर है वो बाय मेल और बाय पोस्ट भी भेजा जाता है। तो जब भी आपके पास कॉल आए, अगर आप रोज़गार मेले में जाने में असमर्थ हैं तो आप उनको बता सकते हैं, वो आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है वो बाय मेल और बाय पोस्ट भी भेज देंगे। तो यहाँ पर ये जो मेल है ये साउथ सेंट्रल रेलवे की तरफ से है और यहाँ पर देखो ये रोज़गार मेले का एक पूरा आ, मेला फोर्थ जो है उसका पूरा यहाँ पे डिटेल आया था। तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो तेरह नंबर पे महाराष्ट्र है, तेरह नंबर के सामने अगर आप जाएंगे, यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये तेरह नंबर है और यहाँ पे ये वाला देखो नांदेड़ जो है ये साउथ सेंट्रल रेलवे के लिए यहाँ पे रोजगार मेला लगेगा और वहीं से ये मेल भी आया है। तो इस तरह से जो है आपको मेल आएगा। बाकी स्टूडेंट भी थोड़ा सा अवेयर रहना, आपको भी मेल और कॉल भी किया जाएगा, तो कॉल का भी थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें। तो ये पहला अपडेट था। बात कर लेते हैं दूसरे अपडेट के बारे में। तो दूसरा जो अपडेट है वो बताने से पहले मैं आपको बता दूं, ये एक स्पष्टीकरण है यहाँ पे पीआईबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर इकतीस मार्च 2023 को ये ऑफिशियली अपलोड किया गया। इसका कारण मैं आपको बता देता हूँ। आ, वैसे तो अगर आप किसी भी वैकेंसी के बारे में यूट्यूब पे सर्च करोगे तो आपको हज़ारों वीडियो मिल जाएंगे। तो ये आरपीएफ की जो वैकेंसी है उसको लेकर कुछ वीडियोस यहाँ पे यूट्यूब पे बने हैं कि जल्दी आपकी आरपीएफ की बारह हज़ार पदों पर वैकेंसी आ रही है, Official notice जल्दी आ रहा है। वैसे तो देखो मैंने बहुत पहले से आपको बताया, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो मैंने बहुत पहले एक बात आपको बोली थी, अगर कोई भी वैकेंसी आएगी तो वो 2023 के लास्ट के तीन चार महीनों में ही आएगी, उससे पहले नहीं आएगी। तो बेसिकली यहाँ पे जो वीडियोस बने हैं उसके रिगार्डिंग एक स्पष्टीकरण यहाँ पे दिया गया है। आरपीएफ में कांस्टेबल के बीस हज़ार पदों पर भर्ती के संबंध में स्पष्टीकरण है ये पीआईबी की तरफ से, पुराना नहीं है, इकतीस मार्च का है, इसलिए आपको दिखा रहा हूँ। आरपीएफ में कांस्टेबल के बीस हज़ार पदों पर भर्ती के संबंध में सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया पर झूठा संदेश प्रसारित किया जा रहा है। बेसिकली यहाँ पे इसको क्लैरिफाई किया है ऑफिशियली कि वो जो बताया जा रहा है बीस हज़ार भर्ती के बारे में वो पूरी तरह से फेक है। सभी संबंधित लोगों के मार्गदर्शन के लिए सूचित किया जाता है कि आरपीएफ या रेल मंत्रालय द्वारा अपनी आधिकारिक वेबसाइट या किसी प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से ऐसी कोई अधिसूचना जारी नहीं की गई है। तो ऐसी कोई भी सूचना भी जारी नहीं हुई है, ये यहाँ पे इन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया है। तो आपको अफवाहों में नहीं फंसना है, कोई कोर्सेज वगैरह आपको नहीं ले लेने हैं, जैसे एएलपी को लेकर भी बहुत सारी अफवाहें पहले फैली हुई है। और आपको इतना तो आपको पता ही है कि इलेक्शन के नज़दीक आपको वैकेंसी देखने को मिलेंगी। आई थिंक 2024 के अप्रैल के आसपास इलेक्शन है, तो आपको जो वैकेंसी देखने को मिलेगी वो 2023 के लास्ट में ही देखने को मिलेगी। रेलवे की स्पेशली मैं बात करूं तो, क्योंकि रेलवे एक बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी इलेक्शन में, ठीक है। बाकी आप लोग खुद समझदार हैं, ज़्यादा आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। स्पष्टीकरण आया था, मैंने आपको दिखा दिया। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें।